ए बच्चे लोग देखो तो ए बात मत करो, सुनो। पिछले क्लास में हम लोग ग्राफ पढ़े थे, ठीक है? और वो ग्राफ क्या था? हाँ x minus y less than equal to two मतलब लीनियर इक्वेशन का ग्राफ हम लोग खींच रहे थे, यही ना? चलो आगे बढ़ते हैं। बात नहीं करो बच्चा लोग। चलो नेक्स्ट देखो एक है, ए बच्चा लोग देखो six x six x plus five y देखो six x plus five y less than equal to one fifty दिया हुआ है। पहला नंबर आइए दिया है x plus four y x plus four y less than equal to eighty और फिर एक है x less than equal to fifteen और फिर एक दिया हुआ है x greater than equal to zero और y greater than equal to zero. इसका ग्राफ हम लोग को खींचना है। चलो वो कितना बता, ये आज का क्वेश्चन है, इसका ग्राफ हम लोग को ड्रॉ करना है, ठीक है? इसका हॉल क्षेत्र हम लोग को खींचना है, ठीक है? कि किसमें होगा इसका हॉल क्षेत्र, ठीक है? बोलो सब सुसंगत क्षेत्र इसका हम लोग को खींचना है। तो कैसे खींचेंगे? देखो सबसे पहला जो हम तुम लोग को बताए थे वही प्रोसेस से चलेंगे और इसको, इसका हल क्षेत्र खींचेंगे। सबसे पहले देखो क्या करना है बच्चा लोग, सुनो, बात मत करो, ध्यान सुनो। यहाँ पर पहला नंबर क्या है? तो six x plus five y less than equal to एक सौ पचास है ना? तो हम यहाँ लिख देते हैं कि माना six x plus five y equal to one fifty, एक सौ पचास मान लो। अब इसके लिए तुम जैसे नाइन्थ टेंथ में ग्राफ खींचते थे वैसे ग्राफ तुम लोग खींचो। देखो यहाँ पर तुम ऐसे एक ऐसे टेबल बना लो और यहाँ एक्स लिखो, यहाँ वाई लिखो। तुम देखो एक्स के जगह पर ज़ीरो रखो, दो ही मान रखो ना, पता चल जाएगा स्ट्रेट लाइन कहाँ से कहाँ से जा रहा है। एक्स के जगह पर ज़ीरो रखो तो वाई का वैल्यू कितना बोलो तीस। अब वाई के जगह पर ज़ीरो रखो तो एक्स का वैल्यू छः से काटोगे तो कितना, एक सौ पचास बटा छः नहीं कटना है, पच्चीस छक डेढ़ सौ आ गया। चलो एक का निकल गया। अब दूसरा नंबर, दूसरा नंबर ये वाला है ना, तो तुम इसको खींच लो, तो इसको लिखोगे माना पहले तो x प्लस फोर वाई क्या है, x plus four y less than equal to eighty है, तो हम इसका लिख लेंगे कि माना x प्लस फोर वाई बराबर अस्सी लिखेंगे। अब इसके लिए तुम बना लो, यहाँ x लिख लो, यहाँ y लिख लो। X के जगह पर ज़ीरो रखोगे y का वैल्यू बीस चौका अस्सी, अब y के जगह पर ज़ीरो तो अस्सी हो जाएगा। चलो अब यहीं से यहाँ पर तो है x less than equal to पंद्रह, यानी x बराबर पंद्रह, x less than equal to पंद्रह, तो यहाँ मान लेना कि माना x बराबर पंद्रह। तो इन तीनों का हम लोग ग्राफ खींच लेंगे, तीनों का ग्राफ खींच लेंगे। देखो ध्यान सुनो, अब ग्राफ खींचेंगे तीनों का तो हम लोग खींचेंगे। ए बच्चा ध्यान सुनो, ए दिक्कत होगा तो बोलना, ध्यान सुनो। अब अब यहाँ से गजब लड़का है, खांसी उसको देख के आ रहा है तुमको, हैं? खांसी उसको देख के आ रहा है, देख रहा है ये तो। <laughs> अरे बाप, देख लो, देख ले बचवा, <laughs> देख लो। अभी देखो, अब यहाँ से अब इसका ग्राफ हम लोग खींचते हैं, ध्यान से देखना, दिक्कत होगा तो बोलना। ए बच्चा लोग ध्यान से सुन, अब बताओ तुम लोग पॉइंट बताना, ठीक है? पॉइंट क्या है? हम लोग यहाँ किस अंतराल पर लें कि सब पॉइंट आ जाए, उसमें सब बिंदु आ जाए। तो है जीरो है, तीस है, पच्चीस है, इसमें जीरो बीस दस, तो ये काम करते हैं ना हम लोग अस्सी तक लेना है, दस के अंतराल पर लेते हैं, दस के अंतराल पर लेते हैं, अब बीच में एगो रख देंगे कि पाँच के लिए है क्या। तो चलो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर जीरो और कोनो निगेटिव नहीं ना इसमें, तो हम लोग खाली धनात्मक केवल खींचते हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर मूल बिंदु होता है, यहाँ पर तुम दस कर लो, बोलो दस बीस तीस चालीस, बोलो सब, पचास हो गया यहाँ पर, साठ सत्तर, और फिर उसके बाद क्या करना है अस्सी। कैसे नहीं हटेगा जी, मैं क्या लड़का है तुम, हेलो ये हो गया क्या, हाँ अस्सी हो गया, एक अक्ष है ये। चलो अब वाई एक्स पर मान ले, चलो दस बीस ऐसे करके तीन ना, तो चालीस पचास तक कर दो, कोई बात नहीं है। दस, फिर यहाँ गजब आ जाता है गाँव, काउंटिंग, काउंटिंग में तो तुम लोग एकदम किंग हो। चालीस, अरे चालीस के बाद पचास गिन रहा है। <laughs> साठ हो गया। चलो अब ध्यान सुन लो मेरा बात, अब यहाँ से हम लोग ग्राफ खींच लेते हैं इसका, ठीक है। तो देखो क्या करेंगे हम लोग, पहला का ग्राफ खींचेंगे तो बिंदु पहले मतलब यहाँ पर दिखा दें कि बिंदु कहाँ कहाँ है। पहल का बिंदु क्या, यहाँ पर पहला बिंदु लोगे तो जीरो तीस, जीरो कॉमा तीस, तो जीरो कॉमा तीस कहाँ पर ये है, जीरो कॉमा तीस। चलो जीरो कॉमा तीस ऐसे खींच लो तुम, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद पच्चीस कॉमा जीरो, तो पच्चीस कॉमा जीरो, तो पच्चीस कॉमा जीरो कहाँ पर है, इसके बीच में ये हो गया तुम्हारा पच्चीस कॉमा जीरो, ठीक है। उसके बाद तो इसको पहले मिला दो तुम, इसको मिला दो, तो मिलाओगे देखो स्ट्रेट लाइन मिलाओगे, straight line, straight line, straight line तुम इसको मिला दो।
मिला दिए? ये स्ट्रेट लाइन हम लोग मिला दिए। बोलो कोई दिक्कत? अच्छा अब क्या करोगे, जब मिला दिए हम लोग तो ये अब इसके मतलब जो असमिका है उसमें मूल बिंदु पुट करके देखो, असमिका जो है उसमें मूल बिंदु तुम पुट करके देखो, तो असमिका में मूल बिंदु रखो, तो बताओ असमिका में मूल बिंदु रखोगे तो बताएगा कि इस रेखा के इधर लेना है कि इधर लेना है, ठीक है। तो यहाँ मूल बिंदु क्या होता है, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तो चलो रख के देखो, मूल बिंदु रखते हैं, ठीक है, मूल बिंदु रखे ना, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो इसके असमिका में, तो इसका असमिका कौन है, इस पहले समीकरण लिख दो, ये समीकरण क्या है जी, six x plus five y बराबर कितना है, एक सौ पचास। चलो अब इसमें मूल बिंदु इसके असमिका में पुट करो, पुट करें ना जी। चलो असमिका में हम लोग मूल बिंदु पुट करते हैं, तो यहाँ रखो मूल बिंदु ज़ीरो प्लस ज़ीरो, बताओ सिक्स इंटू ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो एक सौ पचास से क्या होता है, छोटा होता है, संतुष्ट कर रहा है, मूल बिंदु इसको संतुष्ट कर रहा है, यानी इसके किधर लेना है, इधर लेना है। कोई दिक्कत है, समझ में आ गया। दूसरा देखो, अब दूसरा क्या है, दूसरा नंबर वाला में ज़ीरो बीस क्या है, ज़ीरो बीस, तो ज़ीरो बीस कहाँ होगा बच्चा, ज़ीरो बीस बताओ कहाँ होगा, यहाँ पर ज़ीरो बीस, ये हो गया, ए, बात मत करो, ज़ीरो बीस आ अस्सी कॉमा ज़ीरो, तो अस्सी कॉमा ज़ीरो है ना है, ये हो गया अस्सी कॉमा ज़ीरो, ज़ीरो बीस है अस्सी कॉमा ज़ीरो है, हाँ हाँ अस्सी कॉमा ज़ीरो, यहाँ पर क्या होगा अस्सी कॉमा ज़ीरो, बिल्कुल एक अक्ष पर है ये अस्सी कॉमा ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो बीस अस्सी कॉमा ज़ीरो, उन दोनों को मिला देते हैं। देखो तो मिला देंगे तो क्या होगा, देखो ध्यान सुनो, देखो तो ये हो गया तुम्हारा दूसरा नंबर। अब इसका तुम पहले लिख लो कि ये कौन सा रेखा है जी, x plus x plus four y बराबर अस्सी, है माइनस मत समझना तुम लोग, ठीक है। चलो अब इसमें मूल बिंदु पुट करो बच्चा लोग, इस वाला में मूल बिंदु पुट करो, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो अस्सी से छोटा है, संतुष्ट कर रहा है, मतलब हई बोल रहा है इधर लेने के लिए, तो हई बोल रहा है इधर लीजिए, यही ना मूल बिंदु संतुष्ट कर रहा है, नहीं कर रहा है मूल बिंदु संतुष्ट, मूल बिंदु इसमें रख रहे हैं तो ज़ीरो और plus four into zero zero, तो ज़ीरो अस्सी से छोटे ना है, तो संतुष्ट किया, तो इसलिए हम लोग इससे इधर लेंगे, मूल बिंदु की तरफ लेंगे, अगर नहीं करता तो इससे ऊपर लेते। चलो अब तीसरा नंबर क्या बोल रहा है कि x बराबर पंद्रह का खींचिए, तो x बराबर पंद्रह नहीं, x अक्ष पर पंद्रह देखो कहाँ है, x अक्ष पर पंद्रह, तो इसके बीच में, तो इसके बीच में एगो सीधा रेखा लंबवत रेखा खींच लो, x बराबर पंद्रह x अक्ष पर लंब होता है, x बराबर पंद्रह का मतलब क्या हुआ, x अक्ष पर लंब रेखा, यानी x बराबर अल्फा का मतलब होता है एक ऐसी रेखा जो x अक्ष पर क्या हो, लंब हो, बिंदु x बराबर अल्फा पर लंब हो। तो यहाँ x बराबर क्या है पंद्रह, तो एक ऐसी रेखा होगी जो x अक्ष पर लंब हो, लेकिन लंब होगी लेकिन किस बिंदु पर, पंद्रह पर। एक्स अक्ष पर लंब होने का मतलब क्या, वाई अक्ष के समानांतर, तो हम लोग इस पर एगो रेखा खींच देंगे, ठीक है। तो चलो रेखा खींच देते हैं, इस पर रेखा हम यहाँ पर मिला देते हैं इसको।
देखो मिला दिए, अरे बोलो, तो एक्स बराबर पंद्रह पर हम लोग ये रेखा को मिला दिए, कोई दिक्कत बोलो? चलो अब ये बोल रहा है कि x का मान पंद्रह से छोटा, तो पंद्रह से छोटा इधर होगा कि इधर होगा? तो इधर ना हो गया, तो है ये ना उभयनिष्ठ आ रहा है। आ हई इसका काम क्या है ये बताएगा कि प्रथम चतुर्थांश में बोलेगा ना ये कि देख बउआ तुम लोग कुछ भी करो लेकिन प्रथम चतुर्थांश में होना चाहिए ना, तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा। ये पहले ही डिसाइड करके रखता है, तुम कुछ भी करो लेकिन प्रथम चतुर्थांश में होना चाहिए, मर्यादा में रह के प्रथम चतुर्थांश में ही तुम लोग को झगड़ना है, जो भी करना है। बोलो तो यानी प्रथम चतुर्थांश में ही है कि नहीं है? तो हई बोल रहा है इधर, ये बोल रहा है इधर, ये बोल रहा है इधर, आप प्रथम चतुर्थांश ऑलरेडी बोल दिया है कि इसी में लेना है, ठीक है। तो ये ना उभयनिष्ठ आएगा, तो ये तुम्हारा क्या हो गया बच्चा लोग, उभयनिष्ठ संगत, मतलब सुसंगत क्षेत्र इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुसंगत क्षेत्र। इसको क्या बोलते हैं बच्चा लोग? सुसंगत क्षेत्र। कोई दिक्कत, किसी को डाउट है तो बोलो। ये क्या हो गया तुम्हारा? सुसंगत क्षेत्र, यानी इसका हॉल क्षेत्र हो गया, इस, इसका हॉल क्षेत्र हो गया, सुसंगत क्षेत्र हो गया, हॉल क्षेत्र हो गया इसका, ठीक है। यानी इसके अंदर का कोई भी बिंदु इसको संतुष्ट करेगा, इसके बाउंड्री पर का कोनो बिंदु इसको संतुष्ट करेगा, तो इसके बाउंड्री पर का अच्छा इसके अंदर का कोई भी बिंदु इसका हल कहलाएगा। कोई दिक्कत? समझ में आ गया? ये ग्राफ हो गया, किसी को डाउट है तो बोलो, क्लियर हो गया? तो अब तीन गो वाला पे चले, ये तो सिंपल तीन गो इसमें है, इसमें भी तीन गो है, लेकिन ऐसे ऐसे अगर तीन गो दिया रहेगा तो कैसे खींचते हैं? तो आगे बढ़े ना, कोई दिक्कत? ग्राफ खींचने में कोई दिक्कत है? ग्राफ पेपर ले लेना, तुम लोग कॉपी पे खींचने का प्रयास नहीं करना है, क्योंकि ग्राफ पेपर पर खींचोगे तो तुम्हारा प्रैक्टिस होगा ग्राफ पर, और एग्जाम में जाओगे तो ग्राफ पेपर पर बनाओगे तुम, और ग्राफ पेपर पर बनेगा, क्योंकि जानते हो दिक्कत ये होता है कि तुम अगर कॉपी पर बना, बनाते हो ना तो जब एग्जाम में जाओगे डायरेक्ट तुम ग्राफ पर बनाओगे तो उस समय दिक्कत होने लगता है, ठीक है। इसलिए तुम लोग ग्राफ पेपर पर बनाओगे ठीक रहेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम बता रहे हैं, ठीक है, बताए ना नेक्स्ट, इतना हो गया। चलो ये, ये आज का पहला नंबर हुआ। दूसरा नंबर देखो, दूसरा नंबर देखो, देखो इस सैटरडे को अगर संडे को दिन में पढ़ाएँगे तो पढ़ाएँगे ना, तो सैटरडे को नाइट क्लास कंफर्म कर देंगे, ठीक है। नाइट में पढ़ाएँगे तो वही थोड़ा सा हमको जानते हो जब तक संतुष्टि नहीं मिलता ना, जैसे इंटीग्रेशन है तो इंटीग्रेशन को फिर से रिवीजन हम सोच रहे हैं कराने का, अगर नाइट में पढ़ाएँगे तो फिर से इंटीग्रेशन को रिवीजन कराते हुए आगे बढ़ना होगा, समझ गए? कोई दिक्कत? खाना का व्यवस्था वो हो रहा है कि खाना का व्यवस्था कर दीजिएगा कि ना, पता चलेगा कि <laughs> चलो बच्चा नेक्स्ट तो हो गया? दू दूसरा नंबर है इसमें, देखो, इसमें है three x plus two y less than equal to twenty four. दूसरा नंबर इसमें है, ए देखो, एक्स प्लस टू वाई, तीसरा नंबर है x plus y less than equal to ten. और यहाँ दिया हुआ है x greater than equal to zero, y greater than equal to zero. ए बच्चा लोग देखो, अब इसका अगर आप खींचना है, सुनो, तुम्हारे एग्ज़ाम में ट्वेल्थ में रहेगा ना तो क्या करेगा पता है? ट्वेल्थ में अब थोड़ा सा ही बाकी है, समझ जाओ एक, एक तरह से इसमें बनाने का। मेन तो तुम ग्राफ यहाँ सीख ले रहे हो, ये ग्राफ सीखने आ गया तो उसमें खाली एगो जेड दे देगा, बोलेगा एक्स प्लस बी वाई है, इसको उद्देश्य फलन बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? उद्देश्य फलन। आप बोलेगा ना कि हई निकाल लिए तो इसका हल निकालिए, तो वो सिखा देंगे खाली, वो तो पाँच मिनट का काम है, लेकिन तुमको ग्राफ सीखना मेन है, इसीलिए हम तुम लोग को बोले थे कि पहले ग्राफ बता देते हैं, तो जब ग्राफ आ जाएगा ना तो वो बनाना और आसान हो जाएगा। और बिहार बोर्ड में कन्फर्म ये गारंटी है कि हर एक साल को क्वेश्चन पाँच नंबर में आएगा और लड़का सबसे पहले उसी को सिलेक्ट करके बना लेता है। समझ में आया? हाँ, ग्राफ पेपर पर ये ग्राफ वाले को क्वेश्चन आएगा, सबसे ईजी यही होता है, ठीक है, इसलिए ध्यान से प्रैक्टिस कर लो और ग्राफ पेपर पर उसको बनाने का प्रयास करना, ठीक है। देखो अब हम लोग क्या करेंगे, इसका हम लोग अगर हल क्षेत्र खींचे तो कैसे खींचते हैं, तो फिर वही काम करो। बोलो बच्चा लोग क्या बोले हैं करने के लिए, हल क्षेत्र बनाने के लिए। पहले थ्री एक्स प्लस कितना है, two y less than equal to चौबीस, तो मान लेना यहाँ पर कि माना three x plus two y बराबर चौबीस। अब इसके लिए तुम बना लो ऐसे टेबल बना लो, यहाँ एक्स यहाँ वाई, एक्स के जगह पर जीरो तो वाई का वैल्यू बारह, और वाई के जगह पर जीरो तो हाँ रुक जा रुक जा, अच्छा वाई के जगह रखो ना कोनो बात, एक्स के जगह पर जीरो तो वाई का वैल्यू बारह, और वाई के जगह पर जीरो तो आठ हो गया, चलो एक हो गया। अच्छा दूसरा कितना है, x plus two y less than equal to सोलह, तो तुम यहाँ लिख देना कि माना एक्स प्लस टू वाई बराबर सोलह, तो इसके लिए यहाँ बना लो ये एक्स और ये वाई, तो एक्स के यहाँ पर जीरो रखो, वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा आठ, और वाई के जगह पर जीरो रखोगे तो एक्स का वैल्यू सोलह। कोई दिक्कत है? ये दो बिंदु हम लोग यहाँ निकल गए। अब तीसरा के लिए चलो बताओ तीसरा वाला क्या है। तीसरा वाला के लिए यहाँ पर लिखेंगे माना पहले क्या है, x plus y less than equal to ten है, तो माना एक्स प्लस वाई बराबर दस। ए बात मत करो, फिर बात कर रहा है तुम लोग। ये एक्स और यहाँ वाई, एक्स के यहाँ पर जीरो तो वाई का वैल्यू, और वाई के जगह पर जीरो तो एक्स का वैल्यू दस हो गया। चलो ग्राफ खींचते हैं, ग्राफ खींचे ना। चलो देखो इसमें तीन गो आ गया कि नहीं, ठीक है, उसमें भी तीन गो था लेकिन उसमें केवल एक गो था, x less than equal to पंद्रह उस टाइप से। अब इसमें देखते हैं, देखो।
पहले बताओ, बिंदु बताओ कहाँ, क्या हम लोग लें बिंदु बताओ। ए, सोलह तक है ना? सोलह तक है। तो देखो, ए, सुन लो, सोलह तक है ना तो हम लोग चार चार ले लेंगे तो नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पर ज़ीरो ले लो, बीच में आ जाएगा। दो चार ले लें, चलो। ए, सुनो, ये सब बहुत तेज लड़का है तुम लोग, किनारे। <laughs> भाई देखो, सुनो। ए बउआ देखो, बात मत करो। भाई, ज़ीरो मतलब मूल बिंदु। आ यहाँ पर दो, चार छ आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, बस अठारह, लो बीस रहने दो। अच्छा उसके बाद और सोलह ही तक रहने दो ना, कोनो बात नहीं। आगे बढ़ाना है तो बढ़ाओ ना तो छोड़ दो। दो, चार, छ, आठ, दस, बारह, रहने दे। चलो, ए ए, ग्राफ खींचते हैं। देखो बच्चा लोग, सुनो, बात मत करो, देखो रे, देखो यहाँ। अब हम लोग ग्राफ खींचते हैं, ध्यान से देखो। बिंदु पहले यहाँ पर डिनोट करो। पहले ज़ीरो बारह ज़ीरो बारह तो ज़ीरो बारह यहाँ पर ये हो गया ज़ीरो कॉमा बारह, ठीक है? ये ज़ीरो कॉमा बारह, आठ ज़ीरो तो आठ ज़ीरो यहाँ पर है, ये हो गया आठ कॉमा ज़ीरो ज़ीरो बारह आठ ज़ीरो हो गया। इसको मिला दो, इसको क्या करेंगे हम लोग? मिला देंगे। तो देखो मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, मिला दिए। चलो ए देखो ध्यान सुनो, ये हो गया, ठीक है। अब इसमें मूल बिंदु तुम पुट करो बच्चा लोग, मूल बिंदु पुट करो, मूल बिंदु पुट करो इसमें। ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो चौबीस से छोटा है, अरे थ्री इंटू ज़ीरो ज़ीरो और टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो, तो चौबीस से छोटे ना है ज़ीरो, तो संतुष्ट कर रहा है, मतलब इससे इधर लेना है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है? चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा नंबर है, क्या बोल रहा है जी? ज़ीरो आठ सोलह ज़ीरो, तो ज़ीरो आठ, ये ज़ीरो आठ हो गया, और उसके बाद सोलह ज़ीरो, यहाँ पर है सोलह ज़ीरो। चलो इसको मिला दो, मिला दें तो मिला देंगे ज़ीरो आठ सोलह ज़ीरो।
चलो इसमें मूल बिंदु पुट करो। इसमें मूल बिंदु पुट करो। पहले इसमें मूल बिंदु पुट कर लो ना। तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो तो ज़ीरो सोलह से छोटा है, संतुष्ट कर रहा है मतलब इससे इधर। हई बोल रहा है इससे इधर लेने के लिए, ई बोल रहा है इससे इधर मतलब इससे इधर। समझ में आया बात? चलो, अब तीसरा वाला क्या है? ज़ीरो दस तो ज़ीरो दस कहाँ है? ज़ीरो दस यहाँ है, ये ज़ीरो दस, और क्या है? दस ज़ीरो। अला बीच में से जा रहा है जी ये। देखो, बड़ी तेज लड़का है तुम लोग, मान गए। <laughs> चलो, देखो, अब ये तो हो गया। अरे बोलो, अब इसको जाओ जाओ कौन बताए जाओ। मूल बिंदु पुट करो इसमें। मूल बिंदु तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो ज़ीरो ज़ीरो दस से छोटा है, संतुष्ट कर रहा है, यानी इससे तो इधर लेना ही है। तो है ये ना कॉमन आ रहा है, बोलो, कॉमन क्या अलग आ रहा है? अरे बोलो, समझ गया सब। तो आ, हई क्या बोल रहा है जी? ए, हई फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में बोल रहा है कि नहीं? तो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में नहीं है क्या? तो इसको कलर कर दो, हो गया, अंदर हो गया। ये तुम्हारा हो गया क्या बच्चा लोग बताओ तो? हल क्षेत्र यानी सुसंगत क्षेत्र हो गया, इसको सुसंगत क्षेत्र बोलते हैं। अच्छा तुमसे पूछा जाए कि इस सुसंगत क्षेत्र का कोणीय बिंदु कौन कौन है तो बता सकते हो? इस सुसंगत क्षेत्र का कोणीय बिंदु कौन कौन है? एगो तो मूल बिंदु है, एगो आठ ज़ीरो है, एगो हई है। अभी बिंदु हल करने पर पता चलेगा चार कॉमा छः आएगा कि क्या आएगा, ई ग्राफ पेपर पर ही पता चलेगा। चार कॉमा छः आ सकता है, लेकिन हई पहले लिख दो तो बताओ तो पहलका का समीकरण नहीं लिखे थे, बोलो। ज़ीरो बारह वाला कितना? Three x plus two y बराबर, और दूसरा वाला में भाई दस वाला में, दस वाला में एक्स प्लस वाई बराबर दस था, और इसमें एक्स प्लस टू वाई बराबर सोलह हो नहीं हो गया क्या? तो देखो इसमें रहता ना, ये बात ध्यान में रख लो कि इसको क्या बोलते हैं, सुसंगत क्षेत्र बोलते हैं, ठीक है। और सुसंगत क्षेत्र जब सब तरफ़ से घिरा होता है तो उसको क्या बोलते हैं, बोलो? बाउंडेड फिजिबल रीजन। बाउंडेड मतलब क्या? चारों तरफ़ से घिरा हुआ, चारों तरफ़ से घिरा हुआ, तो चारों तरफ़ से घिरा हुआ, इसलिए इसे बाउंडेड बोल रहे हैं, मतलब बाउंडेड, सब तरफ़ से घिरा हुआ। ये क्षेत्र क्या है? सुसंगत क्षेत्र हुआ। हम्म। हाँ, ग्राफ पेपर पर निकल जाएगा आसानी से।
और निकाल भी सकते हो कटान बिंदु, ऐसा थोड़ा ना ए बच्चा सुनो तो यहाँ सुसंगत क्षेत्र ये हुआ और सुसंगत क्षेत्र का कोणीय बिंदु किसको बोलते हैं? जो सुसंगत क्षेत्र में जहाँ दो रेखा का कटान बिंदु होता है। तो यहाँ है यहाँ है यहाँ है यहाँ है। अब ही मत ले लेना। और सुसंगत क्षेत्र के बाहर का बिंदु है। और सुसंगत क्षेत्र है हई सुसंगत क्षेत्र नहीं है, असुसंगत क्षेत्र। Non feasible region infeasible region बोलते हैं। समझ में आया? कोई दिक्कत? क्लियर हो गया? ग्राफ में किसी को डाउट है तो बोलो। चलो आगे नेक्स्ट हाँ जी। तो चार कमा छः रहेगा तो ये कहने, हम ये तो नहीं बोले कि नहीं करेगा। हम बोल रहे हैं ना कि ग्राफ पेपर पे एक्यूरेट पता चलता है, हम ये बोले हैं। ए, देखो तो सत्रह को क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन हैं जो ग्रुप में भेज देते हैं, तुम लोग खींच लेना अपने से ग्राफ। खींच लोगे? कोई दिक्कत? अब सुनो एक क्वेश्चन, अब मैं, ए, अब क्वेश्चन कैसे आता है एग्ज़ाम में तुम्हारे? सुन लो बच्चा, अब यहाँ से क्वेश्चन सुनो, अब एग्ज़ाम में क्वेश्चन कैसे आता है उस टाइप का हम बताते हैं, ठीक है? सुनना ध्यान से, दिक्कत होगा तो बोलना। जैसे एक क्वेश्चन बता रहे हैं, ये linear programming कब का बात है? देखो linear programming जो है ना, ये मेनली यूज़ होता है पहले। देखो linear programming का मतलब प्रयोग क्या है, हमारे लाइफ में प्रयोग क्या है? तो linear programming एक ऐसा तरीका है ना कि जिससे हम किसी भी मतलब कंपनी में, किसी भी कंपनी में देखना कि प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए यूज किया जाता है linear programming. Linear programming किस लिए यूज किया जाता है? प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए कि हमारा प्रॉफिट मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हो। जैसे कि एग्जाम्पल बता रहा है, सुनो, तुम लोग पढ़े लिखे लड़के हो, पढ़ रहे हो, बात है कि नहीं? लिखे पढ़े नहीं हो, पढ़े लिखे हो, तो मान लो कि कोई आदमी तुमसे पूछा, कोई बिजनेस करना चाहता है, तुम लोग से पूछा कि बाबू तुम लोग तो linear programming पढ़ा होगा, तो हाँ, तो ठीक है, तुम हमको बताओ, एक क्वेश्चन पूछना है, बताओ हमको बिजनेस करना है, और तुम बताओ कि हम कैसे बिजनेस कर पाएंगे, वो कितना मतलब हम कैसे कैसे उसमें पैसा लगाएंगे कि ज़्यादा प्रॉफिट कमा पाएंगे। तो देखो उसका वो तुम लोग से पूछता क्या है, सुनना, सुनोगे ध्यान से, दिक्कत होगा तो बोलोगे, ठीक है? क्वेश्चन बोल रहे हैं, ध्यान सुनो। वो बोला कि मेरे पास पचास हज़ार रुपया है, मेरे पास नहीं, मतलब उस व्यापारी के पास पचास हज़ार रुपया है <laughs> मेरे पास पचास हज़ार, पाँचों हज़ार नहीं निकलेगा, दो हज़ार नहीं निकलेगा। ए, वो देखो, वो बोला कि व्यापारी के पास पचास हज़ार रुपया है, वो क्या बोला सुन लो। वो बोला कि अगर मान लो कि हम पचास हज़ार रुपया रखें हम बिजनेस करने के लिए, अब बोला कि हमको बिजनेस जो करना है दो तरह का ही बिजनेस करना है, मतलब फर्नीचर हमको बेचना है। वो बोला अब फर्नीचर में दो ही सामान बेचना है। वो बोला कि टेबल बेचना है और चेयर बेचना है।
ठीक है? दो एगो चीज़ें बोला कि या तो हम टेबल टेबल लाएँगे, चेयर लाएँगे, चाहे दोनों लाएँगे, लेकिन टेबल और चेयर का बिज़नेस करना, वो पहले ही बोल दिया, ठीक है? और टोटल उसके पास कितना रुपया है? पचास हज़ार। और तुमसे बोला कि हम साठे पीस को रख सकते हैं, समझ में आया? वो बोला तुमसे कि हम साठ ही पीस को रख सकते हैं, साठ को से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं। साठ को से ज़्यादा रखेंगे पानी में रखना पड़ेगा, बाहर रखना पड़ेगा, घर से पता चलेगा कि बारिश हुआ खराब हो जाएगा, पैसा बर्बाद, लॉस हो जाएगा। तो इसलिए बोला कि हम साठे को रख सकते हैं, ठीक है। तब सुन लिया, पहला कंडीशन तुमको बता दिया, उसके पास पचासी हज़ार है, उसको बिजनेस करना है टेबल और चेयर का, और साठे को स्पेस है उसको रखने का, क्या साठ पीस को रखने का जगह है। अब फिर बोला कि एगो टेबल का कॉस्ट बता रहा है कि पच्चीस सौ रुपया है, एगो टेबल का कॉस्ट पच्चीस सौ और एगो चेयर का कॉस्ट पाँच सौ। सुनना, वो बोल रहा है कि एगो टेबल का कॉस्ट पच्चीस सौ और एगो चेयर का कॉस्ट पाँच सौ, ठीक है। तो बोल रहा है उसके बाद कि एगो टेबल पर प्रॉफिट दो सौ पचास रुपया कमाता है और एगो चेयर पर प्रॉफिट पचहत्तर रुपया कमाता है। तो बोलता, बोल रहा है कि हम कितना नंबर ऑफ टेबल और कितना नंबर ऑफ चेयर खरीदे कि हमको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। ये वो क्वेश्चन तुम लोग से पूछा। फिर से सुन लो क्वेश्चन में, उसके पास पचास हज़ार रुपया है, वो टेबल और चेयर का बिजनेस करना चाहता है, उसके पास रखने का पूरा स्पेस कितना है साठ गो, उसके पास रखने का पूरा स्पेस कितना है साठ गो। और बोला का कि हम रख सकते हैं साठ गो रख सकते हैं। अब बोला कि एगो टेबल का कॉस्ट पच्चीस सौ रुपया जिससे हम दो सौ पचास रुपया कमाते हैं प्रॉफिट एगो बेचने पर, और एगो चेयर का कॉस्ट पाँच सौ रुपया जिससे पचहत्तर रुपया हम प्रॉफिट कमाते हैं। तो बोल रहा है कि आप बताइए कि हम कितना नंबर ऑफ टेबल और कितना नंबर ऑफ चेयर खरीदे, मतलब कय गो मतलब कुर्सी और कय गो टेबल खरीदे कि मैक्सिमम प्रॉफिट हो जाओ। बोलो। तो यही वो क्वेश्चन तुम लोग से पूछे हैं कि मैक्सिमम प्रॉफिट हो जाए। तो तुम बोलोगे कि ठीक है रुकिए बताते हैं। तो linear programming अगर तुम लोग पढ़े रहोगे तो तुम बोलोगे क्या कि रुकिए, कि मान लीजिए तुम उनसे मत कहना कि मान लीजिए कि एक्स को टेबल खरीद लिए वाई को चेयर खरीद लिए, तुमको अपना से ना सॉल्व करके बताना है, तुम इक्वेशन को सॉल्व कर दोगे आ जाएगा। लेकिन अब इसको linear programming से कैसे सॉल्व करते हो ये बताते हैं। देखो तुम मान लो कि एक्स को टेबल खरीद लिया और वाई चेयर, सुन लो ध्यान से, तुम कितना टेबल खरीदा, माना यहां लिख सकते हो तुम कि माना टेबल कितना है, टेबलों की संख्या, टेबल का हिंदी मेज होता है, टेबल मेजों की संख्या बराबर संख्या बराबर एक्स, बोलो मेजों की संख्या बराबर एक्स। आ, कुर्सी की संख्या, कुर्सी की संख्या बराबर कितना लिखेंगे, कुर्सी की संख्या बराबर वाई, यानी मेजों की संख्या एक्स और कुर्सी की संख्या वाई। अब क्या करेंगे, जब मेजों की संख्या एक्स और कुर्सी की संख्या वाई लिख दिए तो ध्यान सुनना मेरा बात अब यहां से आगे, कि जब लिख दिए तो तुम उसके पास कितना रुपया है टोटल, पचास हज़ार है। आ एगो टेबल का कॉस्ट कितना है? पच्चीस सौ। तो एक्स गो टेबल का कॉस्ट पच्चीस सौ एक्स हो जाएगा? नहीं होगा। तो यानी एगो टेबल का कॉस्ट है पच्चीस सौ तो एक्स गो टेबल है तो पच्चीस सौ एक्स होगा। आ एगो चेयर का कॉस्ट पाँच सौ तो वाई गो चेयर है तो पाँच सौ वाई, यानी टोटल खर्चा इतना आ जाएगा। अगर अगर एक्स गो टेबल खरीदेगा तो पच्चीस सौ एक्स हो जाएगा, उसके पास टेबल में खर्चा कितना हो जाएगा? पच्चीस सौ एक्स। आ एगो चेयर पर पाँच सौ तो वाई गो चेयर पर पाँच सौ वाई, लेकिन उसके पास पचास हजार रुपया है, यानी टोटल मिला के या तो पचास हजार का होना चाहिए या पचास हजार से कम का होना चाहिए, उससे ज्यादा का वो नहीं खरीद सकता है, क्योंकि पचास हजार उसके वो जाएगा तो वो बाकी मांगेगा का कि हमको तनी बाकी दे दीजिए चेयर, वो कहेगा कि पहले के बार बिजनेस करने आ रहा है, वही में बाकी चाहिए, भगा ये देगा। बोलो। तो ये बोला कि पचासी हजार है मेरे पास, तो है टोटल मिला के या तो पचास हजार का होना चाहिए या पचास हजार से कम का होना चाहिए, कोनो दिक्कत नहीं है, पचास हजार से कम का खरीद सकता है, लेकिन ज्यादा का थोड़ा ना खरीद पाएगा। चलो तो ये हो गया, <clears throat> ये हो गया। अब इसमें से तुम पहले इसको पाँच सौ से भाग दे दो, छोटा हो जाएगा इक्वेशन, इन इक्वेशन पाँच सौ से भाग दोगे तो कितना हो जाएगा? जीरो पचास पच्चीस पाँच एक्स, और पाँच सौ से भाग दोगे तो वाई, और लेस पाँच सौ से भाग दोगे तो जीरो जीरो कट जाएगा, लेस देन इक्वल टू सौ हो जाएगा, होगा ना सौ रे, पक्का। <laughs> तो ये हो गया, एक हो इन इक्वेशन हो गया। अच्छा दूसरा सुनो, एक उससे प्रॉफिट कितना कमा रहा है? टेबल से दो सौ पचास, टेबल से दो सौ पचास रुपया, तो एक्स गुना टेबल है तो दो सौ पचास एक्स कमाएगा प्रॉफिट। नहीं समझ में आया, कोई दिक्कत? अच्छा एक पहले और बात बता दो हमको, इतना तो हो गया ठीक है। अच्छा कोई गो रख सकता है, कोई गो स्पेस है उसके साठ गो, यानी नंबर ऑफ टेबल और नंबर ऑफ चेयर वो साठे को रख सकता है या साठ गो से कम रख सकता है, उससे ज्यादा तो रखेगा नहीं। इसीलिए यहाँ पर क्या लगा दिए लेस देन इक्वल टू। समझ में आया कि एक्स चेयर और वाई, मतलब एक्स टेबल और वाई चेयर मिला के वो साठे को रख सकता है, तो टेबल प्लस चेयर मिला के साठ गो या साठ गो से कम, साठ गो से ज़्यादा नहीं रख सकता है, उसको लॉस में जाना है क्या? देखो कभी भी ना होता क्या है, मैक्सिमम प्रॉफिट कमाने के लिए, मैक्सिमम प्रॉफिट कमाने के लिए जैसे मान लो कि कोई बैग बेच रहा है तो वो जानता है कि हम मार्केट में पचास गो, अभी पचास गो बैग का डिमांड है, तो सौ को थोड़े निकालेगा, चाहे पचपन को थोड़े निकालेगा, चाहे साठ को थोड़े निकालेगा, वो पचासे को निकालेगा कि उसको मैक्सिमम प्रॉफिट हो जाए। ना तो पता चलेगा कि पचास को के बदले सौ को निकाल, बेचा रहा है, पचास के बदले सौ को निकाल दिया, पता चलेगा तो मॉडल पुरान लोग खरीदिए नहीं रहा है, तो पचास को का पैसा क्या हो गया, लॉस हो गया। इसलिए मतलब जितना डिमांड होता है ना वही उतना ही निकाला जाता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये चेयर टेबल और चेयर मिला के साठे को रख सकता है, तो साठ या साठ को से कम रख सकता है, साठ को से ज़्यादा रखेगा तो उसी को ना लॉस हो जाएगा, खराब हो जाएगा कहीं क्या। तो मेरे कहने का मतलब एक्स प्लस वाई मिला के या तो साठ को होना चाहिए, साठ को से कम, ये दूसरा असमिका आ गया। बोलो कोई दिक्कत? अच्छा, <coughs> उसके बाद बताओ चेयर टेबल और चेयर का वो निगेटिव होता है क्या? कि तुम्हारे पास माइनस पाँच गो टेबल है, माइनस दस गो चेयर, ऐसा है क्या? तो एक्स का मान तो greater than equal to zero होकबे करेगा, और वाई का मान greater than equal to zero होकबे करेगा। हाँ ये एक्स का मान ज़ीरो हो सकता है, हो सकता है कि नंबर ऑफ़ टेबल खरीदा नहीं हो, टेबल खरीदा नहीं हो, चेयर खरीदा हो, ये हो सकता है वाई का मान ज़ीरो भी हो सकता है, क्योंकि वाई ज़ीरो हो सकता है तो टेबल खाली खरीदा होगा। समझ में आया बात? कोई दिक्कत? तो चलो अब ये तीसरा नंबर आ गया। अब देखो, अब प्रॉफिट पर बात करते हैं। ये इतना, ये असमिका जो निकाले समझ में आ गया। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट समझो मेरा बात। ए सुनो, पॉइंट क्या बोल रहा है? अब बोल रहा है कि एगो से, एगो टेबल से प्रॉफिट दो सौ पचास रुपया, आ एगो चेयर से पचहत्तर, तो एक्स गो टेबल से दो सौ पचास एक्स प्रॉफिट, एक्स गो टेबल से कितना, एक्स गो टेबल से दो सौ पचास एक्स प्रॉफिट नहीं हो जाएगा क्या? तो देखो बच्चा लोग, एक्स गो टेबल से दो सौ पचास एक्स प्रॉफिट हो जाएगा। एगो से प्रॉफिट कमा रहा है दो सौ पचास रुपया, तो एक्स गो है तो दो सौ पचास एक्स, और एगो चेयर से पचहत्तर, तो वाई गो रहेगा तो पचहत्तर वाई। बोलो सब, कोई दिक्कत? तब बराबर इसी को बोला जाता है जेड। इसको क्या मान लेते हैं? जेड। इसको बोलते हैं उद्देश्य फलन। इसको क्या बोलते हैं? जेड बराबर दो सौ पचास एक्स प्लस पचहत्तर वाई। बोल रहा है कि यहाँ एक्स और वाई का क्या क्या मान रखें कि यह महत्तम हो जाए, अधिकतम हो जाए। मतलब भाई प्रॉफिट को ना हमको क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। प्रॉफिट को क्या करना है इसमें, मैक्सिमाइज। यानी बोल रहा है, क्या बोला है तुम लोग से, यही ना बोला है कि तुम बताओ कि एक्स कितना रखें, वाई कितना रखें, यानी नंबर ऑफ टेबल कितना खरीदे, नंबर ऑफ चेयर कितना खरीदे कि हमको मैक्सिमम प्रॉफिट हो जाए। अरे यही ना बोल रहा है। तो हम वो क्या करेगा कि एक्स क्या नंबर ऑफ टेबल यहाँ रखिए, अब वाई मतलब क्या नंबर ऑफ चेयर रखिए। तो तुम क्या करोगे, यहाँ एक्स के जगह पर कितना टेबल रखोगे, वाई के जगह पर कितना चेयर रखोगे कि जी ये मैक्सिमम हो जाए, यानी इसका प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है हमको। ठीक है, यही वो बोला है निकालने के लिए। तो हम लोग क्या करते हैं, इसका ग्राफ खींचते हैं। चलो यहाँ निकालना सिखाते हैं, ध्यान से देखना, जो ग्राफ खींचते हैं उसी से हम लोग हल कर लेंगे। तो चलो ग्राफ खींचते हैं, जैसे तुम लोग को बताया है वैसे ही ग्राफ खींचेंगे। ध्यान सुनो, पहला ग्राफ खींचने के लिए बच्चा लोग पहला कंडीशन, ये पहला नंबर, ए यहाँ से सॉल्यूशन करते हैं इसका। तो देखो भाई पांच एक्स और plus y less than equal to कितना है, हंड्रेड। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, माना पांच एक्स प्लस वाई बराबर, तो ए इसके लिए बनाओ टेबल बना लो ऐसे, एक्स वाई, एक्स की जगह पर जीरो, वाई बराबर सौ हो गया, अब वाई की जगह पर जीरो तो बीस हो जाएगा। चलो दूसरा नंबर, दूसरा नंबर क्या है जी, x plus y less than equal to साठ, तो लिख देना माना x plus y equal to साठ। तो इसको बना लो। ए बच्चा बात मत करो, ये एक्स ये वाई, एक्स के यहाँ पर जीरो, वाई का वैल्यू साठ। चलो ग्राफ खींचते हैं, ए ग्राफ खींचे ना, चलो ध्यान से देखो, दिक्कत होगा तो बोलना। देखो।
देखो, ए, मान रखते हैं। यहाँ ज़ीरो, बीस, चलो, बीस, तीस, बीस, चालीस, ठीक है, और बताओ, साठ, यहाँ पे अस्सी, यहाँ पर सौ। बात मत करो, देखो, बीस बीस पर ले लिए, बीस बीस के इंटरवल पर हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। अच्छा अब यहाँ बताओ, बीस बीस और यहाँ पर चालीस चालीस होगा ना यहाँ पर, और फिर साठ, अस्सी, बोलो बोलो कोई दिक्कत? सौ हो गया इसमें, नहीं हुआ? अरे कोई दिक्कत नहीं, छोड़ना। वाई का वैल्यू हंड्रेड नहीं है यहाँ पर। ए सुनो, बिंदु रखो, पहला बिंदु ज़ीरो सौ, तो ज़ीरो सौ कहाँ पर है? यहाँ पर ये ज़ीरो सौ, और दूसरा बिंदु बीस ज़ीरो, तो यहाँ पर लिख दो बीस ज़ीरो, यहाँ पर बीस ज़ीरो, ट्वेंटी कॉमा ज़ीरो हो गया, नहीं समझा सब? ट्वेंटी कॉमा ज़ीरो, अब इसको मिला दो, देखो ये पहले समीकरण लिख लो, क्या है ये समीकरण? पाँच एक्स प्लस वाई बराबर सौ, ठीक है। हाँ भाग दे के लिए वहाँ पर पाँच सौ से भाग दे दिए थे, नहीं होगा क्या? अरे बोलो। अच्छा उसके बाद देखो, उसके बाद दूसरा बिंदु वाला रखो, क्या है? ज़ीरो साठ, तो ज़ीरो साठ यहाँ पर है, ज़ीरो कॉमा साठ है, दूसरा साठ कॉमा ज़ीरो, मिला दो। देखो बच्चा लोग, साठ कॉमा, इसका समीकरण लिखो, कितना है जी? इसका समीकरण कितना है? X plus Y, X plus Y बराबर साठ। अच्छा देखो अब ध्यान सुनो, यानी कहने का मतलब क्या है, अब इसके बाद क्या करोगे, ध्यान सुन लो। यहाँ तक तो हम लोग लिख लिए, लिख लिए ना। अब इसमें मूल बिंदु पुट करो बच्चा लोग, इसमें मूल बिंदु पुट करो, किसमें? इसमें, इसके असमिका में। तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो सबसे छोटा है, संतुष्ट कर रहा है, मतलब ये बोल रहा है कि इसके इधर लीजिए। अच्छा इसमें पुट करो zero comma zero, zero plus zero zero, तो ज़ीरो साठ से छोटा है, संतुष्ट कर रहा है, मतलब इसके इधर। आ हई ऑलरेडी डिसाइड कर दिया है कि फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में लीजिए, बोलो। तो यही वाला तुम कलर कर लो, कर देना कलर, हई हो गया तुम्हारा।
बोलो सब। यही तुम्हारा आ गया। कोई दिक्कत? ये हो गया तुम्हारा सुसंगत क्षेत्र। अब सुनो ध्यान से, सुसंगत क्षेत्र तो तुम लोग को पता चल गया। अब इसको, इसका नामकरण कर दो, ए, बी और ये सी। अब देखो ध्यान से सुनो, ए, सुसंगत क्षेत्र तो यहाँ लिखते हैं, यहाँ सुसंगत क्षेत्र, यहाँ सभी असमिकाओं से जो प्राप्त सुसंगत क्षेत्र है वो कौन है? O A B C O O A B C O. यहाँ सुसंगत क्षेत्र क्या है? O A B C O है। यहाँ सुसंगत क्षेत्र क्या है बच्चा लोग? सुसंगत क्षेत्र क्या है? ओ ए बी सी ओ है। बो, बोलो कोई दिक्कत? जी किसको? सबका नामकरण कर देते हैं। देखो इस किस फिजिबल रीजन है है ज़ीरो कमा ज़ीरो मूल बिंदु है। बोलो। आई देखो यहाँ सुसंगत क्षेत्र क्या है? ओ ए बी सी ओ है, जिसका कोणीय बिंदु बताओ क्या है? जिसका कोणीय बिंदु, जिसका कोणीय बिंदु कोणीय बिंदु है बच्चा लोग सुनो, जिसका कोणीय बिंदु मूल बिंदु ज़ीरो ज़ीरो ए, ए बीस ज़ीरो अब बी बी आ जाएगा तुम्हारा कितना? दस साठ, दस पचास ना आ जाएगा, दस पचास ही आ जाएगा। तुम लोग आ, कैसे पता चलेगा? कि ग्राफ पेपर पर सीधे दिख जाएगा। चालीस से बीस के बीच में यहाँ पर पचास नहीं, अरे ग्राफ पेपर में दस पचास आएगा, ठीक है। अरे इसको इसको हल कर दो। <laughs> ए देखो तुमको नहीं पता है तो इसको हल कर दो दोनों को। देखो पाँच एक्स प्लस वाई कितना है बराबर सौ, हाउ कितना है एक्स प्लस वाई बराबर साठ, दोनों को घटा दो तो घटा रहे लो ही फोर एक्स बराबर चालीस, तो एक्स बराबर कितना दस, नहीं आ गया एक्स बराबर दस, एक्स बराबर दस तो वाई का मान नहीं निकाल सकते हो। तो हम लोग निकाल के भी देख लेते हैं अलग, ठीक है। जब अगर ग्राफ खींचने में ए ज़्यादा सटीक ग्राफ खींचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पर अलग निकाल के भी देख लेते हैं। तो ये दस कॉमा पचास, तो यहाँ कोणीय बिंदु क्या हो गया ज़ीरो ज़ीरो ए बी ज़ीरो, अब बी कितना दस पचास, और सी सी ज़ीरो साठ है है ना? बोलो सब। अब क्या करेंगे, इन सभी कोणीय बिंदु पर जेड का मान निकाला जाता है। इन सभी कोणीय बिंदु पर क्या निकाला जाता है? पहले सुन लो, इसको बोलते हैं हम लोग, इसको रैखिक असमिका, ठीक है? यानी रैखिक असमिका, लीनियर कॉन्स्ट्रेंट्स, लीनियर व्यवरोध बोलते हैं, रैखिक व्यवरोध, इसको क्या, रैखिक व्यवरोध, व्यवरोध यानी कॉन्स्ट्रेंट्स, रैखिक व्यवरोध या कॉन्स्ट्रेंट्स बोलते हैं, लीनियर कॉन्स्ट्रेंट्स। इसको बोलते हैं नॉन निगेटिव कॉन्स्ट्रेंट्स, मतलब ऋणेतर व्यवरोध, ऋणेतर व्यवरोध मतलब ये निगेटिव नहीं हो रहा, ऋणेतर व्यवरोध है, ऋणेतर व्यवरोध, ठीक है। आ ये देखो, ए आ इसको बोलते हैं उद्देश्य फलन, इसको क्या बोलते हैं? उद्देश्य फलन, ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इसको क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्टिव फंक्शन। और यहाँ एक्स और वाई को बोलता है निर्णय चर, निर्णय चर, यानी यही निर्णय करेगा, करेगा एक्स और वाई कि ये मैक्सिमम कब होगा चाहे मिनिमम कब होगा, इसलिए इसको डिसीजन वेरिएबल बोलते हैं। एक्स और वाई को क्या बोलते हैं? डिसीजन वेरिएबल, यानी निर्णय चर। क्या बोलते हैं? निर्णय चर। सुनो ध्यान से, अब आ, ये जो हल क्षेत्र आया है चारों तरफ से घिरा हुआ है, तो ये बाउंडेड फिजिबल रीजन है। बोलो, बाउंडेड फिजिबल रीजन है। बाउंडेड का हिंदी उसमें अलग लिखता है, वो देख लेना तुम लोग एथी में, अ, मतलब घिरा हुआ क्षेत्र है, इसका हिंदी एगो अलग होता है बाउंडेड का। हाँ, बाउंडेड फिजिबल रीजन मतलब यहाँ पर जो है ना ये सुसंगत क्षेत्र है जो बाउंडेड है, सभी तरफ से घिरा हुआ है। बाउंडेड मतलब क्या, सभी तरफ से घिरा हुआ है, तो ये सुसंगत क्षेत्र क्या है, बाउंडेड है। बोलो सब। तो ये बाउंडेड फिजिबल रीजन हो गया, ये क्या हो गया, बाउंडेड फिजिबल रीजन। अच्छा देखो इसके बाद अब अनबाउंडेड क्या होता है, जैसे मान लो कि हई, हई, हई कलर होता है, अनंत तक हो जाता है कलर, तो वो अनबाउंडेड हो जाता है। एक तरफ से अगर घिरा नहीं रहता है तो उसको क्या बोलते हैं, अनबाउंडेड फिजिबल रीजन। समझ रहे हो बात, कोई दिक्कत है? अच्छा अब ध्यान से सुन लो मेरा बात एक और, ये तो हम लोग निकाल लिए। ए देखो असुसंगत क्षेत्र का हॉल क्षेत्र जो होता है, ये होता है, चाहे इसके बाउंड्री का बिंदु होता है, ठीक है। तो कॉर्नर पॉइंट हम यहाँ ले लिए हैं। अब यहाँ देखो, अब जेड बराबर दो सौ पचास एक्स प्लस पचहत्तर वाई का मान, मान कोणीय बिंदु पर निकाल, निकालने पर, कोणीय बिंदु पर निकालने पर, अरे बच्चा देखो बात मत करो, निकालने पर। तो चलो बच्चा बताओ, निकालते हैं। पहल का कोणीय बिंदु यहाँ पर बताओ, पहल का कोणीय बिंदु क्या है, जीरो, जीरो कॉमा जीरो। और जेड क्या है, दो सौ पचास एक्स और प्लस पचहत्तर वाई। तो चलो रख दो, पहल का बिंदु क्या है, यहाँ पर लिख देते हैं कोणीय बिंदु, लो ऐसे मिला देते हैं। क्या, अरे हम बोले नहीं है, सुना नहीं है क्वेश्चन, और तो फिर।
अब बेवकूफ़ है। यहाँ लिख देना कोणीय बिंदु, देखो कोणीय बिंदु। और यहाँ पर लिख देना जेड कितना है? दो सौ पचास एक्स प्लस पचहत्तर वाई। अब पहिल का कोणीय बिंदु ले लो, क्या है? मूल बिंदु, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तो चलो ए, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पर निकालो जेड का मान, ज़ीरो हो जाएगा। ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पर क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। जेड का मान ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि दो सौ पचास गुने ज़ीरो ज़ीरो, पचहत्तर गुने ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो नहीं हो जाएगा क्या? अरे होगा कि नहीं बताओ? अच्छा अब ये बात बताओ, जब ये इतना हो जाएगा तो अब दूसरा बिंदु क्या है? ए बीस कॉमा ज़ीरो, तो बीस कॉमा ज़ीरो पर निकालो जेड का मान, तो यहाँ बीस रखो, यहाँ बीस, यहाँ ज़ीरो, तो है ज़ीरो, तो बीस और पच्चीस दूनी पाँच हज़ार आ जाएगा। दो सौ पचास गुने दो पाँच सौ, ज़ीरो एगो नहीं है, पाँच हज़ार हो जाएगा। अब बिंदु बी पर, अब बिंदु बी कितना है? दस कॉमा पचास पर निकालो जेड का मान। तो देखो यहाँ दस रखोगे तो पच्चीस सौ, यहाँ पचास रखोगे तो पचहत्तर पचे सैंतीस पचास, सैंतीस पचास प्लस सैंतीस पचास प्लस पच्चीस सौ कितना? बासठ पचास, क्या जाएगा? बासठ पचास। अस्सी कितना है? कोणीय बिंदु सी, ज़ीरो कॉमा साठ रखोगे तो, ज़ीरो कॉमा साठ रखोगे तो यहाँ ज़ीरो, यहाँ साठ, तो पैंतालीस सौ। अब तुम बताओ इसमें महत्तम किस बिंदु पर है? दस पचास, तो तुम्हारा जो हल आ गया वो क्या आ गया? दस पचास, यानी एक्स का मान दस और वाई का मान पचास, यानी दस गो टेबल खरीदेगा और पचास गो चेयर खरीदेगा तो उसको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। समझ में आ गया बात? देखो यहाँ लिखेंगे, अब इसके बाद लैंग्वेज में लिखा जाता है कि यहाँ जेड का अधिकतम मान बिंदु दस कॉमा पचास पर प्राप्त, कोणीय बिंदु दस कॉमा पचास पर प्राप्त हो रहा है, इसलिए इसलिए x बराबर दस और y बराबर पचास, जहाँ x मतलब जहाँ मतलब x क्या है, टेबलों की संख्या, और टेबलों की संख्या बराबर दस, आ, आ, मतलब कुर्सी की संख्या बराबर कितना, पचास हो गया, यानी वो दस गो टेबल और पचास गो चेयर खरीदेगा तो उसको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। तो तुम्हारे एग्जाम में यही क्वेश्चन आता है, इतना दे देगा, इतना ही देगा तुमको, सुनो हाँ पाँच नंबर का इतना ही दे देगा, आप बोलेगा इसको हल कीजिए, हल करने के लिए क्या देगा, यहाँ पर लिख देगा इस बात को मैक्सिमाइज, यहाँ क्या लिख देगा जी, मैक्सिमाइज, यानी अधिकतमीकरण करें। क्या लिखेगा, अधिकतमीकरण करें। अगर न्यूनतमीकरण करने के लिए बोलता तो यहाँ पर क्या होता, ज़ीरो।
क्या हो जाता है? ज़ीरो। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? अरे समझा सब कि नहीं समझा सब? क्लियर हो गया? तो ये अधिकतमीकरण और न्यूनतमीकरण का होता है। अभी ये क्वेश्चन बताए हैं, इस पर दस मतलब सात आठ गो और क्वेश्चन बता देंगे, पूरा क्लियर हो जाएगा, उसके बाद तुमसे क्वेश्चन इससे नहीं फंसेगा। तो दो को हम लोग को पढ़ना है। अभी तक बिहार बोर्ड में अनबाउंडेड तो हम देखे नहीं है। दो गो क्षेत्र होता है, सुसंगत क्षेत्र, एगो बाउंडेड होता है, एगो अनबाउंडेड होता है। बाउंडेड मतलब सब तरफ़ से घिरा हुआ, अनबाउंडेड मतलब एक किसी एक तरफ़ से ज़रूर खुला रहेगा, वो अनंत तक रहेगा, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब कि दू गो है, तो एगो बाउंडेड वाला अभी तक तो बिहार बोर्ड पूछा है, लेकिन अनबाउंडेड हम कभी देखे नहीं है। क्वेश्चन बैंक में हो सकता है कि एक बार दो बार पूछ दिया हो, लेकिन इधर सात आठ साल में नहीं पूछा गया है अनबाउंडेड, खाली बाउंडेड पूछा है, ठीक है, समझ है बात। तो अनबाउंडेड पर हम लोग पहले बाउंडेड पर प्रैक्टिस कर लेते हैं, कुछ क्वेश्चन बना लेते हैं, और जब बाउंडेड पर बना लेंगे तब अनबाउंडेड पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, दोनों लेकिन हम लोग बना लेंगे, समझ में आया। और एनसीईआरटी में मात्र पहले के एक्सरसाइज में बारह गो क्वेश्चन होगा इसमें, तो एक तुम हल कर लेते हो, एक अनबाउंडेड वाला हल कर लेते हो, तो दोनों हो जाता है, ठीक है, तुम्हारा पाँच नंबर कंफर्म हो जाता है एग्जाम में। और लैंग्वेज वाला बिहार बोर्ड कम में पूछता है, 2009 में या 2010 में एगो दूगो पूछा है लैंग्वेज वाला, लेकिन लैंग्वेज वाला भी हम पढ़ाएँगे। जैसे ये क्वेश्चन बनवाए हैं, ये लैंग्वेज वाला ना था, वो भाषा वाला क्वेश्चन था कि नहीं, उसी भाषा वाला क्वेश्चन को ना हम बोले हैं और बनवाए हैं, तो वैसे ही भाषा वाला क्वेश्चन भी हम लोग बनाएँगे, लेकिन इससे पाँच नंबर तुम्हारा कंफर्म हो जाएगा, याद रखना। जब तुम प्रैक्टिस कर लोगे, तुमको खुद बोलेंगे कि ग्राफ पेपर में बना के लाओ, हम चेक करेंगे, और सबको लाना पड़ेगा ग्राफ पेपर में बना के इसको, और हम ले लाओगे और लैंग्वेज में जैसे लिखने के लिए बताएँगे वैसे लिख के लाना पड़ेगा, ठीक है। ग्राफ पेपर में खींच के दिखाओगे तब एकदम समझ जाओ कि कंफर्म हो जाएगा तुम्हारे एग्जाम के लिए, ठीक है। कोई दिक्कत समझ में आ गया है?